केंद्र सरकार ने आज संसद में महिला आरक्षण बिल पेश किया है, लेकिन अब आम आदमी पार्टी कह रही है कि ये BJP का महिला बेवकूफ़ बनाओ बिल है। ऐसा क्यों कहा जा रहा है, इस बारे में बातचीत करने के लिए हमारे साथ आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेता और कैबिनेट मंत्री आतिशी हैं। आतिशी, बेवकूफ़ बनाओ बिल कह रही हैं आप इसको?
देखिए, जब ये बात आई कि महिला आरक्षण बिल लाया जा रहा है संसद में, तो आम आदमी पार्टी ने उसका स्वागत किया। हमने कहा कि हम सैद्धांतिक तौर से इस बिल का समर्थन करते हैं, महिलाओं के लिए आरक्षण होना चाहिए, संसद में होना चाहिए, विधानसभाओं में होना चाहिए। लेकिन हमने तब भी कहा था कि पहले बिल को देखना पड़ेगा। और जब ये बिल सामने आया है तो इस बिल में एक क्लॉज ये कहता है कि इस बिल का इम्प्लीमेंटेशन के लिए पहले सेंसस होगा, सेंसस के बाद डीलिमिटेशन होगा और फिर डीलिमिटेशन के बाद इस बिल को इम्प्लीमेंट किया जाएगा। यानी कम से कम एक साल सेंसस में, एक से डेढ़ साल डीलिमिटेशन में, तो दो ढाई साल से पहले ये महिला आरक्षण बिल इम्प्लीमेंट ही नहीं हो सकता। तो ये साफ है कि महिलाओं को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि अगर मोदी जी की नीयत होती कि उन्हें महिलाओं को आरक्षण देना है तो वो 2024 के चुनाव में दे देते। क्यों अभी की 543 सीट्स में महिलाओं को एक तिहाई सीटें नहीं दी जा सकती हैं? क्यों उसके लिए आपको जनगणना चाहिए? क्यों उसके लिए आपको नई डीलिमिटेशन चाहिए? इसीलिए ये साफ है कि ये महिला बेवकूफ़ बनाओ बिल है, क्योंकि 10 साल से देश में सिर्फ और सिर्फ महंगाई हुई है। आटा महंगा हो गया, दाल महंगी हो गई, सब्जी महंगा हो गया, तेल महंगा हो गया, गैस का सिलेंडर महंगा हो गया, तो अब महिलाओं का वोट पाने के लिए उनको बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की जा रही है।
जो सवाल आप उठा रही हो कई दूसरी पार्टियां भी उठा रही हैं, लेकिन BJP ये कह रही है कि एक ऐसा मुद्दा जिस पे सारे पार्टियों को एक साथ खड़े होकर आना चाहिए था और ये आज से नहीं सालों से इसकी मांग चल रही है, तो अब इस तरीके की चीज़ें क्यों? कल ही मोदी जी ने कहा कि रोने धोने का वक्त नहीं है, एक, एक साथ आने, आज साथ आने का वक्त।
नहीं, हम तो सहमत हैं कि बिल्कुल साथ आना चाहिए। हम सहमत हैं कि महिलाओं के लिए संसद में भी और विधानसभाओं में आरक्षण होना चाहिए, लेकिन अभी से होना चाहिए, 2024 के चुनाव में होना चाहिए। महिलाओं को झुंझुना नहीं देना, महिलाओं को बेवकूफ़ नहीं बनाना। अगर महिलाओं को आरक्षण देना है तो अभी देना है, 2024 के चुनाव में देना है।
तो अब जब ये बिल पेश हो गया है, इस पे चर्चा होगी, वोटिंग होगी, तो आप लोग समर्थन करेंगे इस बिल का?
देखिए, हम तो डिमांड करेंगे, हम फ्लोर ऑफ द हाउस पे डिमांड करेंगे कि इस बिल को अमेंड किया जाए। और जो बिल पेश होते हैं संसद में उनमें अक्सर अमेंडमेंट्स होती हैं। जो बिल प्रेजेंट किया जाता है और जो आखिर में पास होता है उसमें कई प्रकार के संशोधन होते हैं। तो अगर भारतीय जनता पार्टी की नीयत साफ है कि वो महिलाओं को आरक्षण देना चाहती है, तो फिर भारतीय जनता पार्टी को इस बिल को अमेंड करना होगा।
और संशोधन नहीं हुआ तो फिर आप साथ नहीं देंगे?
हम उम्मीद तो करते हैं, वरना आपका ये कहने का मतलब है कि मोदी जी की नीयत नहीं है क्या? ये साफ हो गया फिर।
ठीक है, धन्यवाद बातचीत के लिए। तो आतिशी सीधे तौर पर ये कह रही हैं कि इसमें संशोधन की ज़रूरत है, ये सिर्फ शगुफा नज़र आता है चुनाव से पहले, क्योंकि इसको अमेंड होने में काफ़ी वक्त लग सकता है। तो फिलहाल स्थिति यह है कि आम आदमी पार्टी इन प्रिंसिपल सपोर्ट ज़रूर कर रही है, लेकिन आम आदमी पार्टी का ये कहना है कि इसमें अमेंडमेंट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है ताकि ये तुरंत लागू हो सके। कैमरामैन मोहित कौशल के साथ दीपक सिंह रावत, ABP NEWS, दिल्ली।